सब्सक्राइब कीजिए सिंपरेंस किचन को और बेल आइकोन को दपाइए ताकि मेरी कोई भी रेसिपी आपसे मिशना हो इस डुर्टली प्रीज कुछ ठीजय के बें डिलीशेश्य बहुत हैं जाए हमें चृषिज का शल्च तरह बिखे से बाते ह motivYour या तक पलेश्ट काष्ट है के वागटी वह से तरह तो हो आड़के से को जाई बादा है दो अजरे बालेते हुए यहांपे मैंने ठाके से कर्स लगा ताकि जब करें मिलभाइने, पर भीकोयर पर, जाप आप इसका वीडियो मैंने पहले ही मेरे चानल पर अपलोड कर रखा है आप उसमें से देख सकते हैं तीन बरे टमाटर चोकंतुक्रों में कटे हुए दही चाहिए हमें 250 गर्म दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लंपसना रहे यह प्यास ले स्वाह में एने प्यास ले लिए हमें कुछ खड़े मसाले यह चाहिए वह देख लेते हैं पाउडर मसालों में हमें चाहिए बिवियानी मसाला आपड कही भी आड़ी मासाला मोबी ऐसेख arises 세फिसपॉन 70- 60度 फावडर चाहिए 5MP , 2- großen घरमसाला flouruç चाहिए 1 next Owen 6-th anche 30-80 मिर्च , 3-4 CAD ले लिए किसल में more than you elders कितले थावचे खड़ें मसालोंके हमें लोग्हाब्वी 2-3zd, 3-4 लॉग्हाब्वी 2-4 काली मिर्च and Texas अब घड़े मसाले लिये है अब गार्णिश के लिए और या बिव्यानी में डालने के लिए इसका टेस्ट बढाने के लिए हम पुदिन ले लिया है, पुदिन पत्ति ले ले लेंगे और हवाधनिया ले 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 यह आप आप के टेस्ट के साब से कम जादा कर सकते हैं इस चाहिए नियुक्ट जाए तो जाए डियानी कर टेस्ट बढाने के लिए अप सिर्फ चाहिए तो चाहिए तो कुकिंग ओई बना सकते हैं या इसा घी में भी जोड़ी दोनों यूज़ करने वाली हूँ अद्वक अवलसून की पैस्ट चाहिए हमें 1.5 तेबल स्पून नमक हम अपने स्वागनों साव लेंगें फूर कलर चाहिए हमें अब यहां पर दो चोईस के साब से फूर कलर ले सकते हैं या तो फिर वे से स्किप कर सकते हैं इसके अलावा हमें कुकिंग ओई चाहिए तो य मैं चानल पर वाइस कैसे बॉल किया जाए उसे देख सकते हैं तो चिकन को मैमनेट करने के लिए यहां पर मैं इसमें डाल दूंगी अद्वक अवलसून की पेस्ट साथी डालेंगे टमाटर दही डाल देंगे इसमें दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लंस न इसमें बशस सकते हैं साथ हि अब ढालेंगे फरैइकियू पीयास ल्थे नगे ऻए टोडालिक के टू नकी संय दाल देंगे अगर चाहे तो पुदिणाप्ति को आप हातों से तोड़के डाल सकते हैं और आप अगर चाहे तो पुदिणापति हवा धनिया और हम आपी मज अब निश्चे से मिक्स कर लेंगे। आपके चाहे हमें, अपने हातों के मतदसे कि सकथे हैं, ताकि अच्छे से मैसालाई लग जाएं मेरे से बिड़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है अब कर एक से घंटे के लिए चोगदें ने कि तो यह एक से देड़ घंटा हो चुका है चिकन हमारा बहुत यह अची से मारिनेट हो चुका है अब चलते है इसे बनानी की तरह तरह बिव्यानी बनाने के लिए यहां पर मैंने एक पैंच अधिया है और इसमें मैं आपको बताया था मैं तेल और गी दोनों यूज करने वाल तेल में अच्छे से उतर जाए आदाव निट पात मसाले अच्छे से भूं चुके है अब हम इसमें हमारा मैंगेटर चिकन डाल देंगे और सावा मसाला हमें इसमें यहां पर डाल दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे मिक्स करने के बाद हमें इसे ढख कर भीमी आज पर 10-15 मिट तक के पकने के लिए छोड़ देना है तो यह देखिए मैं इसे बहुत इच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसे एक लिड से ढख देंगे और ग्यास की प्लेम लो रखेंगे लो प्लेम पर हमें इसे पंदा हमने तक के पका लेना है ताकि हमारी जो चिकन है वो टेंडर हो जाए और सारे मसाले उसमें अच्छे से चले जाए तो देखिए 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 पंदा हमने ठोच चुके है पांट का ठकन अटा देंगे जैसे कि मैं आप तो बताया था इसे बीच बीच में चला लेकिन यहां पर यहां पर बनाया है तो इसमें जाड़े तले बतन ले लिया है और इसमें उपर वहाईब डाल दिया है अब यहाँ पर मैं इसपर food cutler difference नौमरी हम जब rice डालते हैं उसके ऊपर food cutler difference डालते हैं.. लेकिन मैं यहां पर chicken chicken pieces के डाल रही है। जब पीसे efter हो जो मैं इसे serve करते हैं जो doakt Nate with dark flavor, color is the best feeling जो बार या देख़्ेस ऩो बहुत जादा अच्छे देखते हैं देंगे देंगे, तो फूरकल्प डाल दिया थोड़ी सी फ्राइड ओनियन डाल देंगे, जाल ऑप बाते चाहते के सरगरं टीना पती को हाथों से तोड़ा सा जैने एकशनी बड़ी हम जैए, जौने शेजिकता है मैं यहें टालता है फॉल कलर तो पड़ीन टालिए देशी घी द़ाल दिया है हरादनिया पुदिना पत्य डाल देए यहापे तो यह देखे बियानी की कार्णिशिं पुए है अब इसे एक रिव डिव डेख देगे अब इसे डग कर हमें हाइफ पे पहले 2 मिट तक के पकाना है तो आपके पास जाड़े तले का बरतन नहीं है तो आप इसे नीचे पैन या तवा रख सकते हैं और फिर यह बरतन रख सकते हैं तो टोटल हमें इसे 10 मिट तक के पका लेना है उसके बाद हमारी जो बिव्यानी है वो बनकर बिलकुल तयार है तो यह देखिए 10 मिट हो चुके हैं पांका टकर नटावेंगे आप देख सकते हैं कि हमारी गर्मा करम बिव्यानी बिलकुल तयावे गास के बन कर देंगे और इसे सर्विंग डिश में निकाल लेंगे अब इसे सर्फ करते वक्त हम एक साइट से सर्फ करेंगे ताकि हर फ्ले क्विक करते हैं तो यह अगर आपको मेरी वीडियो को लाइक है और सब्सक्राइब करना ना भूलेगे फिर मिलते हैं एक नई डिश के साथ तब तक के लिए अपि गुकिंग